आज हम लोग बात करेंगे Object-fit और Object Position प्रॉपर्टीज के बारे में। कभी-कभी एक कंटेनर के अंदर एक इमेज को हमें कुछ इस तरह से रखना होता है सच that उसकी विड्थ में वो पूरी कवर हो जाए या फिर वो पूरी उस डिब्बे के अंदर अपने एस्पेक्ट रेशियो को मेंटेन करते हुए फिट आ जाए। इस तरह की चीजों को करने के लिए हम लोग यूज करते हैं Object-fit Property और Object-cover Property को भी मैं आप लोगों को इस वीडियो में डिटेल में कवर करके बताऊंगा। आप लोग इस वीडियो को लाइक करके नीचे कमेंट सेक्शन में सिग्मा बैच भी जरूर लिख देना। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में, let's roll the intro. ये जो Object-fit Property है और Object Position Property है, ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं सीएसएस में और वेब डेवलपमेंट में। मैं आप लोग को दिखाता हूँ क्या होता है। तो देखो यार, सबसे पहले तो मैं यहाँ पर index dot H T M L already video 49 में बना दिया, बॉयलर प्लेट टेम्पलेट डालूंगा और मैं यहाँ पर आप लोगों को बताऊंगा CSS, uh, Object-fit and Position, ठीक है। और फिर उसके बाद हम बैकग्राउंड पोजीशन की भी बात करेंगे, ठीक है। तो अभी मैं यहाँ पर क्या करूँगा, एक कंटेनर बनाऊंगा, ठीक है। मैंने बनाया एक कंटेनर, मैंने कहा भाई साहब ये कंटेनर है, मैं कुछ स्टाइल्स लिखूंगा और स्टाइल के अंदर मैं लिखूंगा कि भाई जो कंटेनर है ना, इसकी जो हाइट है वो कर दो आप से 34 पिक्सल्स और इसकी जो विड्थ है वो कर दो आप 88 पिक्सल्स। और यहाँ पर मैं एक यहाँ पर बॉर्डर डालूंगा, मैं कहूँगा बॉर्डर 2 पिक्सल सॉलिड ब्लैक, या मैं भी एक बैकग्राउंड कलर भी डाल दूंगा यार, और इस बार आपके पसंद का डाल दूंगा कलर, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये एक डब्बा बन गया, कोई बड़ी बात नहीं करी मैंने, एक डब्बा ही बनाया है सिर्फ, ठीक है। तो इस डब्बे को बनाने के बाद मैं इसके अंदर एक इमेज डालूंगा और मैं यहाँ पर लिखूंगा इमेज और मुझे एक इमेज मिल जाएगी, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूँ, open image in new tab करता हूँ और यहाँ पर मुझे एक इमेज मिल गई है जिसको मैं कॉपी करूँगा और कॉपी करने के बाद मैं यहाँ पर I M G tag का इस्तेमाल करके यहाँ पर डाल दूँगा, ठीक है। और मैं यहाँ पर जल्दी से वर्ड रैप और उसी के साथ साथ, अ, टॉगल स्क्रीन कास्ट मोड भी कर लेता हूँ ताकि आप लोगों को दिखे मैं क्या कर रहा हूँ, ठीक है। अभी मैं इसका प्रीव्यू दिखाऊँ आपको तो देखो कुछ इस तरह से दिख रहा है। तो ये इमेज आप देख रहे हो बाहर निकल रही है हमारे इस, अ, कंटेनर से। क्यों निकल रही है? क्योंकि भाई इमेज बड़ी है, कंटेनर छोटा है, एज सिंपल एज that, कोई उसमें बड़ी रॉकेट साइंस नहीं है। तो मैं क्या कर सकता हूँ, मैं इस इमेज को विड्थ दे सकता हूँ। मैं कह सकता हूँ यार एक काम करते हैं ना, सिंपल तो है, कहाँ टेंशन ले रहे हो, विड्थ दे देते हैं। अगर मैं चाहता हूँ इसके अंदर अंदर रहे, विड्थ दे देता हूँ, मान लो मैं 66 पिक्सल्स और हाइट मान लो मैं दे देता हूँ 88 पिक्सल्स, मैंने अपने मन से दे दी हाइट और width. But you know what, ये इमेज तो ख़राब हो गई। तो यार मैं इसका एस्पेक्ट रेशियो ढूंढ ढांड के परेशान हूँ, इससे अच्छा मैं क्या करूँगा, मैंने मान लो 466 पिक्सल कर दिया, 488 पिक्सल्स कर दिया। अब यहाँ पर देखो ये इमेज थोड़ी खिंच सी गई, इसका एस्पेक्ट रेशियो मेंटेन नहीं है। ध्यान से सुनना, मैं क्या कर सकता हूँ इसको ठीक करने के लिए। अब या तो मैं इसका एस्पेक्ट रेशियो ढूंढूं जाके कि भाई इसकी हाइट इतनी है, ये two is to one image है, तो अगर हाइट इसकी, अ, मान लो 20 है, ठीक है, तो इसकी विड्थ मैं उस हिसाब से कैलकुलेट करूं, तो वो सब में मैं नहीं पढ़ना चाहता। मैं सिर्फ एक प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करूंगा जो सीएसएस ने मुझे प्रदान करी है, और वो प्रॉपर्टी का मैं बहुत सम्मान करता हूं, और वो है Object-fit Property. मैं इसमें Object-fit लगाऊंगा और इस बात को ध्यान से सुनना, देखो ध्यान से सुनना, मैं उंगली दिखा के बोल रहा हूँ, ध्यान से सुनना, क्योंकि आएगा नहीं समझ में वरना। Object-fit में अगर यहाँ पर मान लो लिखता हूँ कवर, मैं कहूँगा भाई कवर कर लो इस, इस डब्बे को, इस डब्बे को नहीं, इस विड्थ और हाइट को। मैं इस विड्थ और हाइट की बात कर रहा हूँ। ये जो इमेज के अंदर मैंने विड्थ और हाइट लिखी है, इतने पोजीशन को कवर कर लो, यानी कि 466 पिक्सल और 488 पिक्सल को कवर कर लो, क्योंकि तुम फिट तो आ नहीं पाओगे इमेज। तो मैं इमेज से ये कह रहा हूँ, देखो भाई इमेज तुमसे ये इस, इस डब्बे में फिट तो हुआ नहीं जा रहा क्योंकि तुम्हारा एस्पेक्ट रेशियो बिगड़ रहा है, तो क्यों ना तुम कवर कर लो इस डब्बे को सच that तुम्हारा एस्पेक्ट रेशियो मेंटेन रहे। कुछ भी करके ढक लो इसको। विड्थ चार सौ छियासठ और हाइट चार सौ अट्ठासी, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखो कि इतने पोर्शन को इसने एस्पेक्ट रेशियो मेंटेन करते हुए कवर कर लिया। अब मुझे कैसे पता चलेगा इसने इतने ही एस्पेक्ट रेशियो को कवर किया है? तो मैं काम करता हूँ, जो पेरेंट है उसकी विड्थ और हाइट भी सेम कर देता हूँ। देखो पेरेंट से कोई मतलब नहीं है, इस कंटेनर में मैंने क्या विड्थ और हाइट दी है उससे कोई मतलब नहीं है, यहाँ मैंने जो विड्थ और हाइट दी है उसको कवर किया जाएगा। समझ रहे हो आप लोग? यानी कि Object-fit कवर करने से ये सिर्फ इसकी देखेगा हाइट और विड्थ, इसको अपने पेरेंट की हाइट और विड्थ से कोई मतलब नहीं है। लेकिन तब भी मैं जस्ट आपको दिखाने के लिए इसकी विड्थ और इसकी हाइट सेम कर दूंगा, ठीक है, और हाइट 488 कर दूंगा, तो 488। और अब आप लोग देखो कि कवर करने से क्या हुआ, इसने इसको ढक लिया सच that कि एस्पेक्ट रेशियो मेंटेन्ड हो। अगर मैं इंस्पेक्ट करके आपको दिखाऊं तब आप लोग यहाँ पर देखो कि ये जो कंटेनर है, देख रहे हो कंटेनर, कंटेनर को इसने ढक लिया और ये इमेज को इसने इस प्रकार से रख दिया कि कवर कर लिया इस इमेज ने। समझ लो अगर इस इमेज को मैं आपको दिखाऊं तो ये ऐसी है, यहाँ पर ये ऐसी इमेज है, ठीक है, लेकिन इसने सिर्फ इतना पोर्शन इमेज का दिखाया। अब मैं चाहता हूँ यार तुमने इमेज को काट दिया, मैं कहूँगा यार तुमने यार ये वाला पोर्शन काट दिया, इतना पोर्शन देख रहे हो कटा हुआ है इतना पोर्शन। तो सी एस एस आपसे बोलेगी या फिर ब्राउजर आपसे बोलेगा यार आपने ही तो कहा कि कवर कर लो इस बॉक्स को, मुझे तो कवर करना था ना, इस बॉक्स को ढकने के लिए मुझे कहीं ना कहीं से तो काटनी पड़ेगी ना। हाँ मैं कहूँगा यार काटनी तो पड़ेगी, तभी तो कवर कर पाओगे इस बॉक्स को। चलो ठीक है कोई बात नहीं, मैं कहूँगा एक काम करो तुम पूरी इमेज दिखा दो और जगह बचने दो। तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं Object-fit कंटेन। तो अगर मैं इसको कंटेन करूंगा तो इस विड्थ और हाइट में ये ऑब्जेक्ट कंटेन करेगा, यानी कि इमेज कंटेन करेगा, पूरा दिखेगा मुझे। और देख लो पूरा दिख रहा है इस बार। लेकिन भाई जब पूरा दिखेगा और एस्पेक्ट रेशियो भी मुझे मेंटेन करवाना है तो यार यहाँ से और यहाँ से जगह तो बचेगी, ठीक है। चलो जी बढ़िया। तो मैं कहूँगा यार ये जगह मुझे अच्छी नहीं लग रही है, you know let's revert back to Object-fit cover, ठीक है। चलो जी बढ़िया। लेकिन मैं कहूँगा यार ये स्पेस मुझे अच्छी लग रही है, भले ही ये वाला पोर्शन कट जाता लेकिन ये वाला नहीं कटना चाहिए। तो आप ये बता सकते हो कि जब कटे तो कौन सा वाला पोर्शन आपको पूरा दिखाना है। आपको टॉप राइट दिखाना है, आपको बॉटम राइट दिखाना है, आपको लेफ्ट और बॉटम लेफ्ट दिखाना है, या फिर आपको कौन सा दिखाना है, ये आप खुद डिसाइड कर सकते हो, ठीक है। तो उसके लिए प्रॉपर्टी होती है Object Position. तो मैं कहूँगा Object Position जो है आप कर दो टॉप राइट। तो मैं जैसे ही टॉप राइट करूँगा, आप देखो इसने मुझे टॉप राइट वाला पूरा पोर्शन दिखा दिया और इधर वाला काट दिया, ठीक है। अगर मैं कहूँ बॉटम राइट तो मुझे बॉटम राइट दिखेगा।
बहुत ही सिंपल है यार ये चीज़। बॉटम वाला पूरा दिख रहा है, राइट वाला पूरा दिख रहा है, और बाकी देखो भाई काटना तो पड़ेगा इमेज को, तभी तो पूरा दिखा पाओगे इमेज को। तो इस तरह से ये Object-fit Property काम करती है। बहुत ही सिंपल सी प्रॉपर्टी, सीधी सी प्रॉपर्टी, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। I hope यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत नहीं है। और इतना ही Object-fit और ऑब्जेक्ट कवर के बारे में सीखने से, सॉरी Object Position और Object-fit के बारे में सीखने से आपकी ज़िंदगी इतनी आसान हो जाएगी ना, जब आप, आप देखना हम लोग प्रोजेक्ट्स बनाएंगे तब हम कितना यूज़ करेंगे इस प्रॉपर्टी को, बहुत आपकी ज़िंदगी आसान होने वाली है इतना ही अगर आपने सीख लिया तो। अब थोड़ा मैं आगे बढ़ता हूँ और आपको और बताता हूँ। तो जो Object-fit की बाय डिफॉल्ट प्रॉपर्टी होती है वो होती है फिल। तो अगर मैं इसको हटाकर फिल कर दूँ, ठीक है, Object-fit को फिल कर दूँ तो क्या होगा, ये कुछ इस तरह से दिखेगा, ठीक है, क्योंकि ये इसको पूरा जो मैंने विड्थ दी है और जो मैंने हाइट दी है वो इमेज पे लग जाएगी। तो इस तरह से जो है ये पूरा फिल करेगा, पूरी इमेज दिखेगी लेकिन डिस्टॉर्टेड दिखेगी। इसके बाद होती है एक प्रॉपर्टी, एक वैल्यू Object-fit की, वो होती है, मैं आपको दिखाता हूँ, स्केल डाउन। तो मैं अगर स्केल डाउन करूँ तो ये छोटा हो जाएगा, ठीक है, स्केल डाउन हो जाएगी इमेज हमारी। और ज़्यादातर तो यार इस्तेमाल होती है हमारी Object-fit की कंटेन और कवर, फिल बाय डिफॉल्ट होती है। अगर आपको रीसेट करना है तो आप नन कर सकते हो, तो ये रीसेट हो जाएगी। मैंने Object Position लगा रखा है उसकी वजह से ऐसा दिख रहा है, लेकिन अगर मैं अभी स्केल डाउन लगाऊँ, आपको दिखाऊँ स्केल डाउन लगाकर, ये हटा देता हूँ मैं, तो ये देखो कुछ इस तरह से दिखाई देगी, ठीक है। I hope कि आप लोग समझ गए इस चीज़ को और आप लोग को समझ में आ गई Object-fit और Object Position Property. आप Object-fit Property में ये भी स्पेसिफाई कर सकते हो कि कितनी कितनी दूरी पे आप लोग इमेज को देखना चाहते हो। तो अगर मैं यहाँ पर Object Position को ये ना लिखकर कुछ इस तरह से लिखूं कि यार मुझे चाहिए टेन पिक्सल्स और यहाँ से चाहिए से ट्वेंटी पिक्सल्स, तो ये ओबे करेगा, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूँ, मैं इसको ज़रा कवर कर देता हूँ, ठीक है। तो मैं कवर करूँगा अगर, तो ये देखो यहाँ से इसने ये जो डिस्टेंस इसकी बढ़ा दी। कवर करने के बाद इसने यहाँ, यहाँ से ये डिस्टेंस ले ली। अगर मैं कह दूंगा कि भाई कंटेन करो, अगर मैं कह दूँ कंटेन करो, तो ये देखो इसने उसी हिसाब से शिफ्ट कर दिया इमेज को, ठीक है। तो आप ये Object Position जो है अपनी चेंज कर सकते हो, ये करके इसका इस्तेमाल करके आप लोग आराम से जहाँ मन चाहे इसको लेकर आ सकते हो इमेज को, ठीक है। तो ये देखो आप कुछ इस प्रकार से भी कर सकते हो, जैसे दिल चाहे आप इसको Object Position को यहाँ पर इन वैल्यूज़ को यूज़ कर सकते हो। परसेंटेज वैल्यूज़ का भी इस्तेमाल आप लोग कर सकते हो। जैसे अगर मैं फिफ्टी परसेंट कर दूँ इसको और इसको भी फिफ्टी परसेंट कर दूँ तो आप देखो ये कुछ इस तरह से आ जाएगा। और अगर मैं यहाँ पर Object-fit को कर दूँ से कवर, तो ये देखो फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट मतलब ये सेंटर वाला पोर्शन मुझे दिखा रहा है, ठीक है। I hope कि क्लियर है सबको और हम इसको काफ़ी इस्तेमाल करने वाले हैं आने वाले वीडियोस में। अब मैं आप लोगों को बैकग्राउंड के बारे में बताना चाहता हूँ। एक तो तरीका हो गया एक इमेज को रखकर, एक इमेज एलिमेंट को रखकर ये सब काम करने का, लेकिन एक और तरीका होता है जिससे कि हम इसी इमेज को यूआरएल को इस्तेमाल करते हुए बैकग्राउंड दे सकते हैं इस कंटेनर को। तो मैंने इसको कमेंट आउट किया और मैंने ये जो इमेज है वो तो मेरा अभी एग्जिस्ट ही नहीं कर रहा है, इसको मैंने कमेंट आउट कर दिया। तो मैं कंटेनर पे क्या करूंगा, instead of giving background colour मैं कहूंगा कि I want to give a background.
और बैकग्राउंड इमेज मैं दूंगा और मैं यूआरएल का इस्तेमाल करूंगा और डबल कोट्स में यूआरएल डाल दूंगा। तो मैं कहूंगा इस कंटेनर में ये बैकग्राउंड सेट कर दो। अब यहाँ पर ये ऑल्ट इज इक्वल टू क्यों दिख रहा है? I guess मैंने कुछ गड़बड़ कर दी है। हाँ, मैंने कमेंटिंग के टाइम पर थोड़ी सी गड़बड़ कर दी है, विच इज़ फाइन। अभी यहाँ पर ये बिल्कुल सही दिख रहा है, इसको मैं ऐसे करूँगा, यहाँ पर डाल दूंगा ऑल्ट इज इक्वल टू, हाँ अब ठीक है। तो आप लोग देखो यहाँ पर कि जब मैं बैकग्राउंड इमेज यूआरएल ऐसे कर दूंगा तो ये एक एलिमेंट नहीं है, लेकिन एक बैकग्राउंड लग गया है। अब मान लो मैं चाहता हूँ कि मैं सेंटर पोर्शन देखूँ इस इमेज का, तो मैं चाहता हूँ कि इस कंटेनर में बैकग्राउंड लग जाए सच दैट मुझे सेंटर पार्ट दिखे इमेज का, या फिर let us say top right part दिखे इमेज का। तो मैं क्या कर सकता हूँ, बैकग्राउंड पोजीशन प्रॉपर्टी का इस्तेमाल कर सकता हूँ। मान लो मैंने टॉप राइट कह दिया तो मुझे टॉप राइट पोर्शन दिखेगा। अगर मैंने मान लो फिफ्टी परसेंट फिफ्टी परसेंट कर दिया, या फिर मैं इसको सेंटर सेंटर भी बोल सकता हूँ, सेंटर सेंटर, तो आप देखो मुझे सेंटर वाला पोर्शन दिखेगा विदाउट इमेज का एस्पेक्ट रेशियो चेंज करे, ठीक है। अब ये एक इमेज नहीं है, ये एक बैकग्राउंड है, ठीक है। कभी कभी बहुत सारे लोग चाहते हैं कि उनकी इमेजेस डाउनलोड ना हो पाए, इंस्पेक्ट एलिमेंट करके नूब्स उनकी इमेजेस को डाउनलोड ना कर पाए, तो वो बैकग्राउंड लगा देते हैं, लेकिन वो भी डाउनलोड हो जाता है यहाँ से बैकग्राउंड इमेज से, ठीक है। तो करने वाले तो सब कर लेते हैं, बट मैं जस्ट बता रहा हूँ आपको, काफ़ी लोगों को मैंने देखा है कि बैकग्राउंड लगा देते हैं ताकि इमेज डाउनलोड ना हो, ठीक है। सो I hope कि, और राइट क्लिक करने से भी open image in new tab नहीं आता, जब आप बैकग्राउंड लगाते हो ना तो यहाँ पर ऑप्शन नहीं आता है open image in new tab का। तो कभी भी आपको इमेज को डाउनलोड होने से बचाना है नूब से, सबसे नहीं बचा सकते आप, नूब से जो स्क्रिप्ट किडीज़ होते हैं उनसे बचाना है अगर, तो इस हिसाब से आप बचा सकते हो, ठीक है। तो ये था बैकग्राउंड के बारे में। अब आप यहाँ पर जो है बैकग्राउंड पोजीशन मैंने आपको बताया, बैकग्राउंड इमेज मैंने आपको बताया। फिर क्या होता है ना कि एक बार अगर आपने छोटी इमेज लगा दी ना बैकग्राउंड में, अगर मान लो मैंने बैकग्राउंड पोजीशन नहीं लगाई, ठीक है, और मैंने एक बैकग्राउंड इमेज ऐसी लगा दी जो कि एक छोटी इमेज हो, तो चलो यार छोटी इमेज का एक एग्जांपल देता हूँ आप लोगों को। मैं जस्ट चाहता हूँ कि एक छोटी इमेज मुझे चाहिए, मैं इसको ज़रा वेबसाइट को ही खोल लेता हूँ, पता नहीं कौन सी वेबसाइट खुल रही है, हाँ ये खोल लेता हूँ। और मैं बस ये चाहता हूँ एक छोटी सी मुझे इमेज मिल जाए, open image in new tab. अब देखो इन्होंने भी बैकग्राउंड लगा रखा है, नहीं ये रही इनकी इमेज, ये एक छोटी इमेज है। लेट्स कॉपी दिस, और अगर मैं इसको यहाँ पर पेस्ट करूँगा तो आप देखो यहाँ पर पेस्ट करने के बाद आ, मैं जस्ट आपको ये दिखाना चाहता हूँ कि ये रिपीट होती है इमेज। तो देखो ये वाई में रिपीट हो रही है इमेज, अगर ये एक्स में छोटी होती तो ये और रिपीट होती इमेज। तो बैकग्राउंड अगर आप लगाते हो तो वो बाय डिफॉल्ट रिपीट होता है। इस रिपीट प्रॉपर्टी को हटाने के लिए आप बैकग्राउंड रिपीट का इस्तेमाल करते हो। अगर आप नो रिपीट लिख दोगे ना, एक्स में रिपीट होगा ना वाई में रिपीट होगा। अगर आप रिपीट एक्स लिख दोगे तो अगर छोटा हुआ, अगर जो बैकग्राउंड इमेज का विड्थ है वो छोटा हुआ तो एक्स में रिपीट होगा, वाई में रिपीट नहीं होगा। तो देखो ये एक्स में रिपीट होगा, वाई में रिपीट नहीं होगा। अब एक्स में इसको ज़रूरत ही नहीं पड़ी रिपीट होने की, पूरा हो गया। देखो रिपीट हो रहा है बाय द वे, आप अगर देखो इसको ध्यान से जूम करके दिखाता हूँ, यहाँ से रिपीट होना शुरू हो गया ये, लेकिन ऑलमोस्ट इसकी विड्थ कवर हो ही गई थी तो ये पता नहीं चल रहा है उतना, लेकिन वाई में ये रिपीट हो रहा था। तो अगर आप चाहते हो कि रिपीट ना हो तो आप नो रिपीट लिख दो। In most of the cases आप नो रिपीट का इस्तेमाल करोगे और नो रिपीट आप कर दोगे तो ये ऐसा दिखेगा। और मान लो आप चाहते हो ये सेंटर में आ जाए बिल्कुल, तो आप बैकग्राउंड पोजीशन का इस्तेमाल कर सकते हो, सेंटर सेंटर। तो देखो ये कुछ इस प्रकार से एकदम सेंटर पे आ जाएगा आपका बैकग्राउंड। कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारी बैकग्राउंड इमेज काफ़ी बड़ी होती है और आप सिर्फ सेंटर पार्ट या टॉप राइट पार्ट या टॉप लेफ्ट पार्ट उसका दिखाना चाहते हैं, तो वो आप दिखा सकते हैं इन प्रॉपर्टीज़ का इस्तेमाल करके। तो ये थी कुछ बैकग्राउंड की रिलेटेड प्रॉपर्टीज़, आई होप आपको समझ में आ गई होंगी। फिर हमारे पास यहाँ पर बैकग्राउंड रिपीट हो गया। बैकग्राउंड क्लिप के बारे में आप लोग को बताता हूँ। तो जो बैकग्राउंड क्लिप है उसमें आप या तो बॉर्डर बॉक्स लिख सकते हो या पैडिंग बॉक्स लिख सकते हो। और मैं आपको दिखाता हूँ कि इसका क्या मतलब है एमडीएन रेफरेंस पर जाकर थोड़ा क्लियरली आपको समझ में आएगा। तो देखो जब आप कहते हो कि बैकग्राउंड क्लिप बॉर्डर बॉक्स है तो ये आपका जो है कंटेंट होता है। अगर आप पैडिंग बॉक्स करते हो तो पैडिंग हटा के आपका कंटेंट होता है। कंटेंट बॉक्स करते हो आप लोग तो अंदर होता है आपका कंटेंट, ये पैडिंग जो है वो नहीं आती है, वो गिनती में नहीं आती है, ठीक है। काफ़ी कम यूज़ होती है टू बी वेरी ऑनेस्ट ये background clip property, but it's good to know, ठीक है। और एक बात और बोलना चाहूँगा इस वीडियो में कि ऐसी बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ होंगी जो कि खुद एक्सप्लोर करोगे आप लोग, बट जो मैं इस कोर्स में पढ़ा रहा हूँ 99.9% मैंने सब कुछ आपको बता दिया है और प्रोजेक्ट्स के थ्रू और भी सब कवर हो जाएगा, तो आप लोग को टेंशन लेने की ज़रूरत ही नहीं है बिल्कुल भी, ठीक है। तो ये सारी प्रॉपर्टीज़ आई होप आप लोग को पसंद आई। जो कोड है वो मैं डाल दूंगा गिटहब पर, ज़्यादा अपडेट होता जा रहा है। अगर आपने Playlist एक्सेस नहीं करी है तो इसको यहाँ क्लिक करके बुकमार्क और सेव करें। और एक रिक्वेस्ट है मेरी इस वीडियो में आप लोगों से कि आप यार पहले वीडियो में जाकर इस कोर्स को रिव्यू कर दो यार। आप पाँच में से कितने स्टार्स देना चाहते हो इस फ्री कोर्स को, आप प्लीज़ मुझे वहाँ पर कमेंट में बता दो, ताकि वो लोग जो कि समझ रहे हैं यार ये तो एक फ्री कोर्स है, इस कोर्स को काफ़ी हल्के में लिया जा रहा है। और मैं आप लोगों को बता दूं कि इस कोर्स में मैंने वो सारी चीज़ें डाली हुई हैं। मैं तो कहूँगा अभी तक कोई इस, कोई किसी भी तरह के पेड कोर्स में नहीं देता है। मैं कब मैं ये नहीं कहूँगा दे नहीं सकता, मैं इस तरह की बातें नहीं करता हूँ। देखो यार करने को तो हर कोई सब कुछ कर सकता है और आप में से ही कोई इससे अच्छा कोर्स बना सकता है, तो कैपेबिलिटीज़ की तो बात मैं करता नहीं हूँ कि यार कोई कर नहीं सकता ऐसा, बट अभी तक जो है सबसे बढ़िया कोर्स ये है वेब डेवलपमेंट का। तो मैं चाहता हूँ आप लोग एक्सेस करो यार इसको, मैं चाहता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा लोग एक्सेस करें यार इसको, क्योंकि इतनी मेहनत डाल के मैंने बनाया है। पहले वीडियो में जाकर ज़रा बता देना कि भाई इस कोर्स के अंदर कितना ज्ञान भरा हुआ है, किस तरह की टीचिंग्स हैं, किस तरह की लर्निंग्स हैं, और अभी best is yet to come, हम बहुत अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट्स बनाने वाले हैं। तो मेरी रिक्वेस्ट बस आपसे ये है कि आप पहले वीडियो में जाकर एक अपना रिव्यू डाल दें कि भाई इस कोर्स का क्या रिव्यू है। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.